Causes of intermittent explosive disorder, biological and psychological. Biological and psychological causes को डिस्कस करना uh, दो रेफरेंस में बहुत इंपॉर्टेंट है। Number one, you will be able to understand कि इंटरमीडिएट एक्सप्लोसिव डिसऑर्डर किन रीजंस की वजह से होता है and that also help you in developing the management plan of the patient और the client. तो जब हम बात करते हैं बायोलॉजिकल कॉजेज़ की तो उसमें सबसे पहले बात करते हैं हम जेनेटिक कंपोनेंट की। तो जेनेटिक कंपोनेंट का क्या मतलब है कि अगर फर्स्ट डिग्री रिलेटिव जो हैं उसके अंदर, फर्स्ट डिग्री रिलेटिव्स के अंदर अगर ये डिसऑर्डर मौजूद हो तो ये बहुत हद तक चांसेस होते हैं कि जो बच्चा है उसके अंदर ये प्रॉब्लम जो है वो आ सकता है। इसी तरह जो जेनेटिक रीजंस हैं उसके लिए जो ट्विन चिल्ड्रंस होते हैं उनके ऊपर स्टडीज़ की जाती हैं और रिसर्चर्स ये एक्सप्लेन करती हैं कि जो मोनोजाइगोट ट्विन्स हैं उनके अंदर chances of intermediate explosive disorder ज़्यादा होते हैं as compare to dizygotic twins के। इसी तरह जब हम बात करते हैं न्यूरोट्रांसमीटर की तो तीन न्यूरोट्रांसमीटर्स जो हैं वो इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं एग्रेसिव कंडक्ट के अंदर या एग्रेसिव बिहेवियर के अंदर, that is the serotonin, norepinephrine and testo testosterone levels. तो जो सेरोटोनिन लेवल होता है वो डिप्लीट कर जाता है, डिप्लीशन होती है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो सकता है। नॉर एपिनेफ्रिन का मेटाबॉलिक जो होता है वो डिसरेगुलेशन स्टार्ट हो जाती है जिसकी वजह से बहुत हद तक चांसेस होते हैं कि बच्चा जो है वो इम्पल्सिव एग्रेसिव बिहेवियर जो है वो एग्जिबिट कर सकता है। इसी तरह टेस्टोस्टेरोन लेवल जो है वो ज़्यादा हो जाता है, इंक्रीज़ हो जाता है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम एग्जिबिट होता है। इसी तरह जब हम साइकोलॉजिकल कॉजेज़ की बात करते हैं तो उसमें तीन चीज़ें जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। Number one, disruptive family functioning, number two, physical and verbal abuse in childhood, and number three, childhood trauma. अब ये चीज़ें हैं क्या? हम सबसे पहले बात करते हैं डिस्ट्रप्टिव फैमिली फंक्शनिंग की। डिस्ट्रप्टिव फैमिली फंक्शनिंग क्या चीज़ है कि घर के अंदर जो पेरेंट्स हैं they don't have any disciplinary जो है ना वो उन्होंने कोई मॉनिटर नहीं किया हुआ या रेगुलेट नहीं कर पा रहे, वो बच्चे को प्रॉपर वे में ये नहीं बता पा रहे कि उसने क्या करना है और क्या नहीं करना। जो रूल्स एंड रेगुलेशन है वो क्लियर नहीं है, वो एप्लीकेबल नहीं होते बच्चे के ऊपर, या अगर वो बच्चे को कोई चीज़ कहते हैं तो उन्हें ये समझ में नहीं आता कि उन्होंने उसे अप्लाई कैसे करना है। इन अदर वर्ड्स के।
रिवॉर्ड और कॉन्सिक्वेंस फेस करने का कोई जो सिस्टम है वो घर के अंदर डेवलप नहीं हुआ हुआ, जिसकी वजह से जो फैमिली फंक्शनिंग है वो इफ़ेक्ट हो जाती है। और जब बच्चा बहुत ज़्यादा एग्रेसिव बिहेवियर एग्जिबिट करता है तो वो ऐड इन कर देता है उस डिस्टर्ब्ड फैमिली फंक्शनिंग के अंदर। इसी तरह जो बच्चा है अगर उसे चाइल्डहुड के अंदर बहुत सवियर वर्बल और फिज़िकली अब्यूज़ किया गया है पेरेंट्स की तरफ से, यानी हार्श पेरेंटिंग उसे मिली है, तो बहुत हद तक चांसेस होते हैं कि बच्चा जो है वो एग्जिबिट करे एग्रेसिव प्रॉब्लम्स को। क्यों? इसको आप दो तरीके से समझ सकते हैं। एक ये कि चूँकि मॉडलिंग का इफ़ेक्ट होगा तो ज़ाहिर बात है जब उसने एग्रेसिव डीलिंग जो है वो देखी होगी घर में एग्जिबिट होते हुए, तो it is more likely कि वो उसी तरह का बिहेवियर जो है वो एग्जिबिट करना शुरू कर दे इन हिज और हर सर्कमस्टांसेस में। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ी जो है वो रीज़न हो सकती है। तो वर्बल और फिज़िकल अब्यूज़ जो है वो कोशिश करनी चाहिए कि जब आप हिस्ट्री लें तो आप स्पेसिफिकली पेरेंट्स से पूछें कि क्या वो बच्चे को जब बहुत ज़्यादा डांटते तो नहीं हैं या उसे बहुत ज़्यादा स्वेरिंग तो नहीं करते या बहुत ज़्यादा फ़िज़िकल अब्यूज़ तो नहीं किया जाता, यानी छोटी छोटी बातों पे बहुत ज़्यादा पनिश तो नहीं किया जाता। तो ये चीज़ें जो हैं ये पूछना और इसके बारे में इंफॉर्मेशन लेना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Then childhood trauma. Childhood trauma जो है अगर किसी बच्चे के साथ आ, कोई सेक्सुअल अब्यूज़ हुआ है चाइल्डहुड के अंदर, या उसने कोई ट्रॉमेटिक इवेंट देखा है, यानी जिस तरह कोई वॉर का एक्सपोजर हो गया है उसे, तो बहुत हद तक चांसेस हैं कि एग्रेसिव बिहेवियर जो है वो उसके अंदर एग्जिबिट होना शुरू हो जाएगा। तो इस चीज़ को आपने ख़ास तौर के ऊपर देखना है कि बच्चे की कोई चाइल्डहुड के अंदर इस किस्म की हिस्ट्री तो नहीं है। सर्टन टाइम बच्चे जो हैं ये चीज़ें छुपाते हैं और पेरेंट्स को नहीं बताते, तो you need to be very careful for getting that information. Certain time parents को पता होता है, but you need to be ask parents about this history. तो जो चाइल्डहुड ट्रॉमा है वो कंट्रीब्यूट करता है towards this sort of problem. क्यों? क्योंकि uh, जब बच्चे ने वॉर जोन फॉर एग्जांपल देखा है तो बहुत हद तक चांसेस हैं कि वो जो बिहेवियर है वो उसके अंदर भी एंगर जो है वो एग्जिबिट करना शुरू कर दे। इसके साथ साथ एक और चीज़ जो आजकल बहुत ज़्यादा कॉमन है एंड uh, uh, जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा थीरीज़ भी आजकल डेवलप हो रही हैं, that is the exposure of playing violent video games. अगर बच्चे जो हैं वो वायलेंट वीडियो गेम्स प्ले कर रहे हैं तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है कि वो एग्जिबिट करें एग्रेसिव बिहेवियर। ठीक है, ख़ास तौर पे वो वो गेम जिसके अंदर फर्स्ट पर्सन शूटर होता है, वो जो है that is something very important to identify कि कहीं बच्चा फर्स्ट पर्सन शूटर गेम्स तो नहीं खेल रहा, वीडियो गेम्स, जिसकी बेसिस के ऊपर इस किस्म का जो है उसका एग्रेसिव बिहेवियर एग्जिबिट हो रहा है। Thank you.